हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो बच्चों हम अपना जो टॉपिक है बेटा ये biotechnology and its application, ये चैप्टर के अंदर जो आज हम टॉपिक कवर करने वाले हैं बेटा Tissue Culture. Tissue Culture की हेडिंग बेटा इस चैप्टर के अंदर आपको नहीं मिलेगी, लेकिन ये टॉपिक दिया गया है और जस्ट आफ्टर ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में दिया गया है ना। जैसे ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद में आप देखेंगे Tissue Culture की पूरा पूरा है ना जो दो तीन पैराग्राफ से बेटा इसी, इसी आ, के लिए डिवोटेड हैं और मैं इसको समझाने वाला हूं पूरा आपको बहुत अच्छे से बेटा आप समझिएगा। इसमें दो तीन कॉन्सेप्ट हैं है ना, मैं माइक्रो प्रोपागेशन के बारे में बताऊंगा, मैं सोमेटिक हाइब्रिडाइजेशन के बारे में बताऊंगा, ठीक है। ये सारी चीजें, डिजीज फ्री प्लांट हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, मैं उसके बारे में बात करूंगा। तो बेटा एकदम ध्यान से इस लेक्चर को पूरा फॉलो करिएगा, आपका पूरा टॉपिक यहीं पे क्लियर हो जाएगा। तीनों टॉपिक मैं Tissue Culture के अंदर क्लियर करने वाला हूँ, ठीक है। तो एक्चुअली में इसकी जरूरत क्या है और हम इसके अंदर करने क्या वाले हैं। तो जरूरत यह है बेटा कि अगर हमें लार्ज स्केल पे, लार्ज स्केल पे जैसे पहले हुआ करता था ट्रेडिशनल हाइब्रिडाइजेशन के अंदर क्या हुआ करता था कि मतलब हम ना एक प्लांट क्रॉस करवाते थे, उससे नए प्लांट्स को बनाते थे, तो इसमें बड़ा टाइम लगता था, एक साथ हम बहुत सारे प्लांट क्रिएट नहीं कर पा रहे थे। Tissue Culture बेटा वो टेक्निक है जिसके अंदर हम बहुत ही लार्ज स्केल पे बहुत कम टाइम में बहुत ज्यादा प्रोडक्शन कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें इसके अंदर करना क्या होता है बेटा, तो समझें जरा, ध्यान दें। मान लो सपोज करो बबुआ, ये कोई, ये देखो खूबसूरत सा प्लांट है, ये देखे खूबसूरत सा प्लांट है, ये देखो, ये देखो सर ये डिजाइन है, कौन सा प्लांट बना रहे हो, पत्ते उत्ते इसमें है ही नहीं है, पत्ते उत्ते ना बनाओ बे। सुनो देखो, सपोज करो बेटा ये प्लांट है, अब इस प्लांट से आप, इस प्लांट से आप नए प्लांट का फॉर्मेशन करना चाह रहे हो। तो आप जानते हो बेटा कि प्लांट के अंदर एक ऐसी सेल होती है जिसके अंदर टोटीपोटेंसी होती है, पूरा पूरा प्लांट जनरेट करने की पोटेंसी होती है। हमारे बॉडी में बेटा कभी रही होगी, जब हम एम्ब्रियोनिक लाइफ में रहे होंगे तो हमारी सेल टोटीपोटेंट रही होंगी, लेकिन अब तो नहीं है, समझे, अब तो नहीं है। हालांकि टोटीपोटेंसी वाला कॉन्सेप्ट बेटा बहुत बहुत इसके ऊपर रिसर्च वगैरह ना बहुत जोरदार चल रही है, हम आपको कभी बताएंगे अलग से पूरा टॉपिक है ना इसके ऊपर बना के, लेकिन अभी हम अपने, अपने सब्जेक्ट के ऊपर फोकस करते हैं बेटा, अपने टॉपिक के ऊपर फोकस करते हैं, इस चैप्टर में जितना दिया गया उसके ऊपर, ठीक है। तो हम करने क्या वाले हैं बेटा, अगर हम इस प्लांट से नए प्लांट का फॉर्मेशन करना चाह रहे हैं बेटा, तो हम, आप जानते हो बेटा मेरिस्टेम के बारे में आपने सुन रखा होगा, मेरिस्टेम के बारे में सुन रखा होगा बेटा। ये ऐसी सेल होती है मेरिस्टेम जो नई सेल का प्रोडक्शन कर सकती है, नई नई जितनी भी है ना सेल का फॉर्मेशन कर सकती है। तो मेरिस्टेम की खासियत यह है बेटा टोटीपोटेंट है, प्लूरिपोटेंट है। अब करना क्या है बेटा, यहाँ से कोई भी मेरिस्टेमेटिक, मेरिस्टेमेटिक में बेटा एपिकल मेरिस्टेम आ सकता है, इंटरकैलरी आ सकता है, लेटरल मेरिस्टेम आ सकता है, अलग-अलग तरीके के मेरिस्टेमेटिक सेल होते हैं। मान लो आपने एपिकल मेरिस्टेम की कोई सेल ले ली। अब मेरिस्टेमेटिक जो सेल है बेटा, आपने इस प्लांट से बेटा मेरिस्टेम सेल निकाल ली, मेरिस्टेम सेल यहाँ से निकाल लिया। अब इस मेरिस्टेम सेल को मान लो किसी कल्चर मीडियम के अंदर ले आए, सपोज करो बेटा ये कल्चर मीडियम था, इसके अंदर आपने इस सेल को ले आए, इस सेल को आप ले आए, है ना, सेल को ले आए और यहाँ पे न्यूट्रिटिव मीडिया, इस कल्चर, कल्चर के अंदर बेटा न्यूट्रिटिव मीडिया आपने प्रोवाइड करवाया और उस न्यूट्रिटिव मीडिया की वजह से बेटा इस सेल ने ग्रोथ करना स्टार्ट किया। ग्रोथ कर करके मतलब ढेर सारी सेल का फॉर्मेशन कर दिया, ढेर सारी सेल का फॉर्मेशन कर दिया, पूरा पूरा ग्रुप ऑफ सेल बन गई। इस एक सेल ने डिवीजन किया होगा, दो का फॉर्मेशन किया होगा, दो ने डिवीजन करके बेटा चार का फॉर्मेशन किया होगा, चार ने आठ का, आठ ने सोलह का, सोलह ने बत्तीस का, बत्तीस ने चौसठ का, एक सौ अट्ठाईस का, दो सौ छप्पन का, ऐसे चलती चली गई होंगी। बोलो, ऐसे चलती चली गई होंगी, बहुत ढेर सारी सेल बन गई। ये जो ढेर सारी सेल बनी है बेटा, ये अनडिफरेंशिएटेड है। ये जो ढेर सारी सेल का फॉर्मेशन दिख रहा है बेटा, जो पूरा गुच्छा दिख रहा है, इनको कैलस बोलते हैं। कैलस टर्म यहाँ पे नहीं दिया है बेटा, लेकिन कहीं तो दिया है, आप जरा ध्यान करें। आपने बेटा कभी अगर पढ़ रखा होगा इलेवेंथ क्लास के अंदर प्लांट ग्रोथ एंड रेगुलेटर, वहाँ पे बेटा जब साइटोकाइनिन के बारे में बताया जाता है तो वहाँ पे बताया जाता है कैलस के बारे में। कैलस का मतलब होता है undifferentiated mass of cell, undifferentiated mass of. और इस सोल्यूशन के अंदर बेटा ग्रोथ करवाने के लिए अलग-अलग तरीके के कार्बन सोर्सेस, सुक्रोज वगैरह है ना, अलग-अलग से ऐड करेंगे, कुछ मिनरल्स ऐड करेंगे, न्यूट्रिएंट ऐड करेंगे, हार्मोन्स ऐड करेंगे। और इनमें जो मेनली जो हार्मोन्स ऐड करते हैं बेटा, उनमें ऑक्सिन एंड साइटोकाइनिन का नाम लिया जाता है। किसका? Auxin and cytokinins, auxin and cytokinins का नाम लिया जाता है। अगर हमने इन हार्मोन को ऐड कर दिया बेटा, तो आप जानते हो इन हार्मोन की वजह से इनमें डिफरेंशिएशन स्टार्ट होगा। ये सेल है बेटा जिनको कैलस कह रहे हो, अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल है बबुआ, इन सेल के अंदर स्टार्ट होगा क्या? डिफरेंशिएशन। और आफ्टर डिफरेंशिएशन बेटा ये नए नए प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन करना शुरू कर देंगे, नए नए प्लांट बॉडी का फॉर्मेशन करना शुरू कर देंगे। अब यहाँ से करो क्या बेटा, जब ये नए नए प्लांट का फॉर्मेशन होना शुरू कर रहा है तो इसको बेटा अलग अलग है ना, अलग अलग रख के, आप जानते हो कि नर्सरी वर्सरी में है ना, आपने कभी देखा होगा बेटा है ना कि कैसे पौधों को ग्रो करवाया जाता है। पॉलीथीन का बैग होता है बेटा, उसके अंदर मिट्टी भर के और उसी में है ना इसको डालते हैं और नए नए प्लांट का फॉर्मेशन होता है। बेटा इस तरीके से हम ये देख सकते हैं कि कई सारे प्लांट एक सेल से आपने बना लिए। मेरिस्टेम सेल निकाली बेटा, उस मेरिस्टेमेटिक सेल को बेटा आपने आ, एक कल्चर मीडिया के अंदर बेटा ये क्या था, कल्चर मीडिया था, इस कल्चर मीडिया के अंदर आपने रखा, इस कल्चर मीडिया के अंदर आपने रखा और यहाँ पे नई नई सेल का फॉर्मेशन करवाया। इन सेल को डिफरेंस, ये अनडिफरेंशिएटेड मास ऑफ सेल थी, साइटोकाइनिन ऑक्सीजन वगैरह ऐड करने के बाद में डिफरेंशिएशन स्टार्ट हुआ। इन डिफरेंशिएटेड सेल को बेटा आपने पूरे पूरे प्लांट में कन्वर्ट कर दिया। अब क्योंकि कई सारे प्लांट एक साथ प्रोड्यूस हो रहे हैं तो इस टेक्निक को बेटा माइक्रो प्रोपागेशन बोलते हैं। माइक्रो प्रोपागेशन, इस टेक्निक को क्या बोलते हैं बेटा, micro propagation. Micro propagation technique के अंदर बेटा बहुत लार्ज स्केल पे प्लांट का प्रोडक्शन करते हैं in a very short duration of time, है ना। बहुत शॉर्ट ड्यूरेशन टाइम के अंदर बेटा हम बहुत लार्ज स्केल पे प्लांट का प्रोडक्ट, प्लांट को प्रोड्यूस करते हैं। अच्छा एक चीज और दे, देखना बेटा, ये जो नए नए प्लांट आप प्रोड्यूस कर रहे हो एग्जैक्टली लाइक होंगे बेटा अपने पेरेंटल प्लांट के, इसलिए इनको सोमा क्लोन्स बोलते हैं। तो मतलब जो माइक्रो प्रोपागेशन के दौरान प्लांट फॉर्म हो रहे हैं बेटा, इन प्लांट्स को नाम दिया जाता है सोमा क्लोन्स। सोमा क्लोन्स ये एग्जैक्टली एक जैसे होते हैं। और सोमा क्लोन्स के बेटा कई सारे एग्जाम्पल दिए गए हैं, जैसे टोमेटो हो सकता है, बनाना हो सकता है, अरे वही वही banana, B A N A N A, banana, apple हो सकता है, एप्पल, अरे सेब। ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं बेटा, ये सारे एग्जाम्पल किसके हैं, सोमा क्लोन्स के हैं। समझे क्या, समझे? अच्छा, अब इसके बाद में दूसरा टॉपिक जो बेटा हमें डिस्कस करना है इसी के अंदर, वो दूसरा टॉपिक क्या है, डिजीज फ्री प्लांट अगर आप फॉर्म करना चाह रहे हो बेटा, इधर लिख देते हैं देखो जरा, है ना, अगर डिजीज फ्री प्लांट आप फॉर्म करना चाह रहे हो, कैसे प्लांट बनाना चाह रहे हो बेटा, डिजीज फ्री प्लांट अगर आप प्रोड्यूस करना चाह रहे हो तो उसके लिए करना क्या होगा, उसके लिए करना ये होगा बबुआ, करना ये होगा बबुआ, डिजीज फ्री प्लांट का अगर प्रोडक्शन करना चाह रहे हो तो उसके लिए करना ये होगा कि, समझो, करना ये होगा कि हम प्लांट के किसी ऐसे पार्ट को लें जिसके अंदर डिजीज नहीं पहुंची है। सपोज करो बेटा प्लांट, ये वाला प्लांट था, सपोज करो ये प्लांट था, इसको कोई इंफेक्शन हो गया, मान लो कोई डिजीज हो गई, सपोज करो कोई डिजीज हो गई, कोई वायरस ने इन्फेक्ट कर दिया, ऐसी बैक्टीरिया ने, किसी पैथोजन ने इन्फेक्ट कर दिया, प्लांट डिजीज कंडीशन के अंदर है। अब इस प्लांट को आप चाह रहे हो प्रोटेक्ट करना, बचाना चाह रहे हो, तो प्लांट का कोई तो ऐसा पार्ट होगा जहां पे डिजीज अभी नहीं पहुंची। यस है, जो बेटा इसका मेरिस्टेम वाला पार्ट होता है, खास करके एपिकल मेरिस्टेम, चाहे वो बेटा है ना सूट एपिकल मेरिस्टेम हो चाहे रूट एपिकल मेरिस्टेम हो, कहीं वहां की अगर सेल आपने निकाल ली बेटा तो मेरिस्टेमेटिक जो एपिकल और सूट और, और रूट एपिकल मेरिस्टेम की सेल होती है, इनके अंदर ग्रोथ इतनी फास्ट होती है, इतनी फास्ट होती है बेटा कि उनके अंदर इत-, अ, ये ग्रोथ इतनी तेज होती है कि जो वायरस या बैक्टीरिया कोई भी पैथोजन बेटा इस प्लांट के अंदर एंटर किया है वो उतना तेज ग्रो नहीं कर पाएगा। अगर उनमें ग्रोथ बहुत ज्यादा तेज हो रही है मेरिस्टेमेटिक सेल के अंदर तो बेटा होगा क्या कि उनमें ग्रोथ की वजह से, उनमें ग्रोथ की वजह से ज्यादा फास्ट ग्रोथ की वजह से वहां तक इंफेक्शन पहुंचा नहीं होगा। और अगर इंफेक्शन नहीं पहुंचा है तो अगर आप उन सेल को बाहर निकाल लिए बेटा, उनसे नए प्लांट का फॉर्मेशन किए, तो क्या वो प्लांट डिजीज फ्री होगा या डिजीज होगा? डिजीज फ्री होगा बेटा। तो आपको करना क्या है, यहां से मेरिस्टेमेटिक सेल को निकालना है बेटा। मेरिस्टेमेटिक सेल कौन सी, एपिकल मेरिस्टेम की सेल आपने निकाल ली, एपिकल मेरिस्टेम की सेल निकाल दी और मेरिस्टेम की सेल निकाल ली और इसको कल्चर मीडियम में डाल के बेटा, कल्चर मीडियम में डाल के नए प्लांट को, न्यू प्लांट का फॉर्मेशन कर दो, न्यू प्लांट फॉर्म कर दो। और ये जो नया प्लांट बनेगा बेटा ये कैसा होगा, डिजीज फ्री होगा। ये न्यू प्लांट कैसा होगा, डिजीज फ्री होगा। सर कोई एग्जांपल? यस है ना, है ना, है ना। डिजीज फ्री प्लांट का बेटा एग्जांपल है जैसे बनाना शुगर केन, है ना, जैसे जैसे इसमें देख लो बेटा, है ना, डिजीज फ्री प्लांट में देख लो, जैसे जैसे बनाना शुगर केन, है ना, potato, banana sugar cane potato, बेटा ये तीन एग्जांपल आ जाते हैं डिजीज फ्री प्लांट के अंदर, है ना, ठीक है। अच्छा इसके अलावा सर कुछ और बताओ, अभी मजा नहीं आया। अच्छा सुनो, एक कॉन्सेप्ट और है बेटा, आपने पोमैटो के बारे में सुना है? पोमैटो के बारे में नहीं सुना? जोमेटो जानते हैं सर, पोमैटो क्या होता है? जोमेटो जानते हैं, वो जिससे हम खाना वाना ऑर्डर करते हैं, लेकर आता है बढ़िया एकदम चटपटा सा, है ना, पिज्जा मंगाते हैं, है ना, और भी बहुत सारी चीजें मंगाते हैं, है ना, कढ़ाई पनीर, शाही पनीर, है ना, दुनिया भर की चीजें मंगाते हैं, ठीक है, रुमाली रोटी मंगाते हैं, समझे, हाँ, तंदूरी रोटी मंगाते हैं, और भी बहुत कुछ मंगाते हैं, समझे, हाँ, बताएंगे थोड़ी ना सब। देखो तो वो उसकी बात नहीं कर रहे हैं बेटा, हम, हम बात कर रहे हैं पोमैटो की। पोमैटो बेटा एक ऐसा, ऐसा मतलब है ना प्लांट फॉर्म किया गया था जिसके अंदर ये कोशिश करी गई थी बेटा पोटैटो और टोमेटो दोनों की प्रॉपर्टी आ जाए। तो सुनो जरा कैसे किया गया होगा, लेकिन हुआ नहीं बेटा, एक्सपेरिमेंट सक्सेसफुल नहीं हुआ। सुनो जरा, देखो, अगर हमें, अगर हमें बेटा कोई नया प्लांट फॉर्म करना है तो करना क्या होता है, सपोज करो जैसे दो प्लांट है ना, एक, एक पोटैटो लिया गया प्लस एक टोमेटो लिया गया, आलू और टमाटर, इन दोनों को मिक्स कर दिया गया। मिक्स करके बेटा एक नया पौधा बनाया गया, नया, जिसका नाम था पोमैटो।
ये जो पोमैटो फॉर्म किया गया गया था बेटा, ये सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन टेक्निक के द्वारा फॉर्म किया गया था। आप जरा सुनिएगा कैसे किया गया होगा। मान लो बेटा पोटैटो की सेल ली आपने, टोमेटो की सेल ली आपने, इस सेल का अपना सेल वॉल रहा होगा, इसकी सेल मेम्ब्रेन रही होगी। बेटा सबसे पहले तो इसकी सेल वॉल को हमें डाइजेस्ट करना होगा। पेक्टिनेज और सेल्यूलेज एंजाइम वगैरह बेटा यहाँ पे लगा दीजिए आप, है ना, पेक्टिनेज, सेल्यूलेज एंड पेक्टिनेज, ये एंजाइम आप लगा दीजिए। इन एंजाइम के लगने की वजह से होगा कि बेटा सेल वॉल डाइजेस्ट हो जाएगी और इसमें इसमें आखिरी में बचेगा बेटा इसके अंदर कौन, इसके अंदर बचेगा केवल और केवल सेल मेम्ब्रेन, जिसको प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलते हो, अंदर में प्रोटोप्लास्ट वगैरह होगा। अब इन प्रोटोप्लास्ट को आप फ्यूज होने दें, इनको आप फ्यूज होने दें आपस में, है ना। ये फ्यूज होके बेटा एक नई सेल का फॉर्मेशन कर लेंगे। ये जो प्रोटोप्लास्ट हैं आपस में फ्यूज होंगे, फ्यूज होके नई सेल का फॉर्मेशन करेंगे बेटा। ये जो नई सेल फॉर्म होगी ना, ये प्रोटोप्लास्ट के फ्यूजन की वजह से बनी है और इस तरीके से जो बनाया गया होगा बेटा ये सोमैटिक हाइब्रिड होगा और इस टेक्निक को सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं, सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन। एग्जाम्पल पोमैटो आप जानते हो। हालांकि हुआ ये बेटा कि पोमैटो के अंदर वो क्वालिटीज नहीं डेवलप हो पाई जो टोमेटो और टोमेटो और पोटैटो को मिक्स करके हम बनाना चाह रहे थे, इसलिए बेटा मार्केट वगैरह में इसको लॉन्च किया नहीं गया पोमैटो को ना, इसलिए हटा दिया गया मार्केट से, समझ रहे हो। तो ये कुछ Tissue Culture के अंदर तीन चीजें हमने बताई। सबसे पहले माइक्रो प्रोपागेशन बताया, फिर बेटा हमने डिजीज फ्री प्लांट कैसे फॉर्म कर सकते हैं, फिर सोमैटिक हाइब्रिडाइजेशन के बारे में बताया। आपको बहुत अच्छे से बेटा टॉपिक को रिवाइज करना है, पिछले लेक्चर्स को देखना है, कहीं कोई डाउट हो तो आप मुझसे कमेंट के अंदर पूछ सकते हो। एकदम जोरदार खुद एंथुजियाज्म के साथ तैयारी करते रहो, वरना मैं मोबाइल में घुस को थप्पड़ मारूंगा। मैं देख रहा हूँ रजाई के अंदर से तुम लेक्चर देख रहे हो बदतमीजो, रजाई के अंदर से नहीं, रजाई एकदम ढक वक के आराम से बैठो, ठंडी के मौसम में मैं जान रहा हूँ बे, है ना, थोड़ा ठंडी तो लग ही रही है, रजाई उजाई ओढ़ सकते हो बेटा, लेकिन आप कॉपी पेन लेके बैठे, कुर्सी मेज है ना, कुर्सी के ऊपर मान लो ना ही बैठो तब भी मेज को बेटा सटा लो अपने, है ना, तखत से, बेड से सटा लो, है ना, तब बैठो, जिससे नींद ऊंद ना लगने पाए भैया, वरना लेक्चर देखते टाइम ही तुम सो जाते हो, हमें पता है, नहीं सोया वोया ना करो, है ना, हमारी आवाज बहुत सुरीली है हमें पता है, लेकिन इतनी भी सुरीली मतलब है ना, तुम लोरी वोरी मत समझ लिया करो बेटा, हम पढ़ा रहे हैं, ठीक है। हाँ तो सोना नहीं है, लेक्चर को बेटा देखते रहना, रिवाइज करते रहना, मेहनत एकदम जोरदार करनी, एनसीईआरटी की रीडिंग करनी, क्वेश्चन सॉल्व करना है, ठीक है। अच्छा तो बस इतना रखते हैं, थैंक यू वेरी मच।